आमतोर पर लोग चाय के साथ बिस्कुट या पकोडे खाना पसंद करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किन चीजों को चाय के साथ खाने से सेहत को नुकसान होता है। चाय और केला दोनों ही घटिया फूर कॉम्बिनेशन है और आपके शरीर के लिए नुकसान दे हो सकते हैं इसलिए कभी भी केला खाने के बाद चाय नहीं पीनी चाये। केला खाने के बाद सफेद चीनी खाने से जहरीला मिक्चर बन जाता है जो बहुत खतरनाक हो सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक छोटी सी बिंती है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बारा रही हैं तो कृप्या वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तो हम मेंसे ज्यादातर लोगों अपने दिन की शुरुवात चाय के साथ करते हैं। चाय का स्वाद बढ़ाने के लिए हम तरह तरह की चीजों का सेवन करते हैं। कई लोग को समय पर चाय नहीं मिलने पर सिर्धर्ध की समस्या से होती है। इसके अलावा खाली पेट चाय पीने से एसिरिटी और पेट की परेशानी हो सकती है। इसलिए ज्यादातर लोग अलग अलग चीजों को चाय के साथ खाते हैं। दोस्तों आज के इस दौर में आमतौर पर लोग चाय के साथ बिस्कुट या पकॉड़े खाना पसंद करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किन चीजों को चाय के साथ खाने से सेहत को नुकसान होता है तो दोस्तों आईए जानते हैं इन कॉम्बिनेशन के बारे में। बेसन की बनी चीजे न खाएं। दोस्तो चाय और पकॉडे खाना खास कर बारिश के मौसम में ज्यादा तर लोगों को पसंद होता है लेकिन ये आपकी सेहत के लिए नुकसान दायक होता है आप चाय के साथ बेसन के पकॉडे और नमकीन को खाने से बचना चाहिए इन दोनों चीजों को साथ में खाने से शरीर में पोशक तत्वों की कमी हो जाती है और पाचन संबंधी समस्याएं भी बढ़ जाती है चाय के तुरंत बाद पानी न पी दोस्तो चाय पीने के बाद कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए इसके अलाबा चाय के साथ किसी भी ठंडी चीजों को नहीं खाना चाहिए चाय के बाद पानी पीने से पाचन तंतर पर बुरा असर पड़ता है इससे पेट में एसिडिटी होती है आप चाहे तो चाय पीने से पहले पानी पीए खटी चीजे न खाएं दोस्तो ज्यादातर लोग चाय के साथ नीमबू मिलाकर पीना पसंद करते हैं हालांकि नीमबू की मातरा अधिक होने से अपच गैस और एसिडिटी की समस्या होती है अगर आपको लेमंटी पानी पसंद है तो नीमबू की मातरा कम डाले चाय के साथ खटी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए इससे आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है हल्दी वाली चीजे दोस्तो चाय के साथ हल्दी वाली चीजों का सेवन न करें ये दोनों चीजे रियक्ट कर जाती है जिसकी वजह से पाचन तंत्र को भारी नुकसान पहुँच सकता है चाई पीने के कुछ समय बाद हल्दी वाली चीजे खा सकते हैं आप अपनी डायेट में अत्यधिक मात्रा में हल्दी नहीं खाना चाहिए कच्ची चीजें को सेवन न करें दोस्तों चाई के साथ या बाद में कच्ची चीजों को साथ न खाएं ये आपके पेट और सेहत के लिए नुकसान हो सकता है चाई के साथ सलाद, अंकुरित अनाज और उगला अंडा खाने से बचना चाहिए यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृप्या लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद